नमस्ते दोस्तों, हमास ने जो कांड किया उसके बाद पिछले दो दिन में काफ़ी कुछ हो चुका है। कुछ लोग इस बात पर आहत हुए बुरा मान गए कि कत्ले आम करने वाले और धार्मिक नारे लगाते हुए औरतों को बुरी तरह ट्रीट करने वालों को आतंकी मत कहो, वो अपनी ज़मीन के लिए लड़ रहे हैं। तो अपनी ज़मीन के लिए बहुत लोग लड़े हैं, बहुत सी लड़ाइयाँ हमने देखी हैं, अपना तो देश ही ऐसी लड़ाइयों से निकला है। लेकिन ऐसे कुकर्मों को डिफेंड करने से वो लड़ाई ना लड़ी जा सकती है, ना जीती जा सकती है, बहुत कमज़ोर हो सकती है। ये प्योर आतंकी स्टाइल है। उसके बाद Israel ne Gaza पर हमला कर दिया। वहाँ बहुत से घर परिवार तबाह हो गए। दोनों तरफ के फ़ोटोज़ वीडियोज़ सामने आ रहे हैं जो देखकर कलेजा कांप जाता है। और फेक अनरिलेटेड वीडियोज़ फ़ोटोज़ की भी बाढ़ आ गई है। कौन सा सच है, कौन झूठ, कौन सा प्रोपेगेंडा किसको सपोर्ट करने के लिए चलाया जा रहा है, इसका पता लगाना बहुत कठिन काम है। नफ़रत इतनी बढ़ चुकी है कि मिस्र में एक पुलिस वाले ने दो इजरायली टूरिस्ट पर गोली चला दी। उन दोनों के साथ एक मिस्र के नागरिक की भी जान चली गई। ये तो हो गई निगेटिव बात, नुकसान की बात, जो जाहिर सी बात है कि निर्दोष जनता का हो रहा है। लेकिन युद्ध के फ़ायदे बहुत से हैं, ये कलाल मीडिया आपको कभी नहीं बताएगा। अगर आप नोट करने बैठो कि इज़राइल फ़िलिस्तीन युद्ध से या ऐसे किसी भी युद्ध से कितने लोगों को कितना फ़ायदा होता है, तो आपके कलेजे पर सांप लौट जाएगा, तोते उड़ जाएंगे भाई साहब। सोचोगे कि साला हम ही यहाँ फिजूल में परेशान हो रहे हैं, लेकिन युद्ध तो कुछ लोगों के लिए मरेगा नहीं, मनरेगा स्कीम है। देखो रशिया और यूक्रेन में दो साल से युद्ध चल रहा है, कितने सैनिक मर खप गए। क्या वो सब गमले में उगाए गए हैं या लैब में बनाए गए हैं? वो भी किसी के बच्चे हैं, उनकी भी फैमिली होगी। इजराइल में तो भाई साहब देशभक्ति ज़बरदस्त है, वहाँ के पूर्व पीएम तक सैनिक के रूप में मोर्चा संभाल लिए हैं, सेना में चले गए हैं फिर से। लेकिन बाकी कितने देशों में ऐसा होता है? अपने आसपास देखो, युद्ध से सबसे ज़्यादा और डायरेक्ट फ़ायदा होता है हथियार बनाने वालों और बेचने वाली कंपनियों को। जैसे अस्पताल नहीं चाहते कि सारी दुनिया निरोग हो, वैसे ही ये कंपनियां भी नहीं चाहती कि दुनिया में अमन चैन और शांति हो, बल्कि कई बार ये खुद लकड़ी लेकर जख्म कुरेदने में और बीती लड़ाइयों को फिर से जिंदा करने में लगी रहती हैं। हमास के पास पाँच हज़ार रॉकेट कहाँ से आए? इतना गोला बारूद कहाँ से आया? इतना टेक्नोलॉजी कहाँ से आई? हो सकता है कि इनके पीछे उन्हीं देशों की कोई कंपनी हो जो सामने से तो इसराइल का सपोर्ट कर रहे हैं और बैक डोर से हमास को हथियार बेच रहे हैं। अमेरिका कुख्यात है दो देशों को लड़ाकर अपना तेल का खेल खेलने के लिए। जो महाशक्तियां हैं वो इसी तरह महाशक्ति बने हुए हैं। तो ये युद्ध बड़े इवेंट होते हैं, जैसे कोरोना के टाइम अस्पताल और दवाएं बनाने वाली कंपनियां दबाकर नोट छाप बैठी, वैसे ही युद्धों से इनके लिए नोट छपाई कार्यक्रम होता है। जिन देशों में युद्ध होता है उनके नेताओं को भी बड़ा फ़ायदा मिलता है। ऐसे हमले जिनमें सैनिकों की जान जाए या मासूमों की, उनका राजनीतिक इस्तेमाल कर लेते हैं। कहीं जवानों के नाम पर वोट मांग लेते हैं, कहीं न्यूज़ चैनलों से प्रोपेगेंडा चलवाकर अपने लिए समर्थक जुटाते हैं, भीड़ जुटाते हैं। आयरनी ये है कि ऐसे हमले इंटेलिजेंस और सरकारों का फेलियर होते हैं। जैसे हमास का हमला इसराइल और उसकी इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद का फेलियर बताया जा रहा है। अभी यूट्यूब पर सर्च करके देखो, मोसाद को विश्व की नंबर वन खुफिया एजेंसी बताने वाले कितने वीडियोज़ मिल जाएंगे, कितनी फिल्में मिल जाएंगी। लेकिन इस एक हमले ने वो सारी साख धो कर रख दी। ऐसे ही और देशों में भी हमले होते हैं। हमले के दौरान इंटेलिजेंस एजेंसी फेल होती है। जांच एजेंसी को हमले के सालों बाद तक पता नहीं लग पाती इतना गोला बारूद इतनी सेंसिटिव जगह पर पहुंचा कैसे, कौन लोग इसमें इन्वॉल्व हुए। लेकिन इस सारे फेलियर के बाद उस हमले में जान गंवाने वाले शहीदों के नाम पर वोट मांग लिया जाता है। तो नेताओं को और पार्टियों को फ़ायदा तो होता ही है। हमारे यहाँ तो एक पार्टी इतनी तेज़ है कि इसराइल पर वहाँ हमला हुआ और उसका फ़ायदा उठाने के लिए यहाँ एकदम टपाक से कूद पड़ी है। अपने ही देश का एक राज्य चार महीनों से वॉर जोन बना हुआ है। अभी वहाँ एक मंत्री के घर के बाहर ग्रेनेड फेंका गया, बहुत बुरे हालात हैं, लेकिन उस पर कभी सांस नहीं ली जाती। और किसका फ़ायदा होता है? मीडिया का। वो दनादन वीडियोस बनाते हैं, पैकेज काटते हैं। पहले तो वॉर करस्पॉन्डेंट भेजे जाते थे वॉर जोन में, लेकिन अब वीडियो गेम के वीडियो डाल दिए जाते हैं, वो खर्चा भी बच गया, रिस्क बच गया। फिर उसके बाद वी वॉन लाइक क्रेजी के मैसेज आते हैं। हमारे जैसे वीडियो बनाने वालों का भी फ़ायदा होता है, कोई पूरी जानकारी देता है तो कोई ओपिनियन देता है इसे, और उसके एवज में डॉलर्स में रकम आती है। Twitter पर लोग सेंसेशनल और फेक वीडियोज पोस्ट करते हैं और अपनी रीच बढ़ाते हैं। नहीं, रियल फोटो भी शेयर करते हैं, लेकिन फेक ज़्यादा आते हैं, फॉलोइंग बढ़ाते हैं। अब तो Twitter यानी एक्स एंगेजमेंट के हिसाब से पैसा भी देने लगा है, तो उधर भी छोटे बड़े इन्फ्लुएंसर्स का फ़ायदा होता है। लेकिन ध्यान रहे, ये सारा पैसा खून का है जो हम लोग कमा रहे हैं। एक फ़र्क ये ज़रूर है कि हमारे पास ऑप्शन है। युद्ध नहीं होता तो हम किसी और चीज़ पर वीडियो बना रहे होते, किसी और वायरल खबर पर। और जब इतनी नफ़रत और खून खराबा फैला हुआ है तो कुछ लोग शांति समझौते की बात करने वाले भी होने चाहिए, ऐसे वीडियोस बनाने वाले भी होने चाहिए। हाँ, ये ज़रूर है कि जिन लोगों का फ़ायदा युद्धों से सबसे ज़्यादा होता है उनके लिए तो ये दुधारू भैंस ही है। अगर कुछ सौ या हज़ार लोगों की जान जाती है, लोग बेघर होते हैं, बच्चे अनाथ और अपंग होते हैं, औरतों की बॉडी को खिलौना बनाकर हिंसक तरीके से घुमाया जाता है, तो क्या दिक्कत है? पैसा तो आ रहा है, किसी का फ़ायदा तो हो रहा है। सी द पॉजिटिव साइड. मैंने इतनी पॉजिटिविटी आपके अंदर भरी है, अब आप थोड़ी सी मेरे अंदर भरो। चैनल सब्सक्राइब कर लो यार, और मुझे Facebook पे, एक्स पे, Instagram पे हर जगह फॉलो कर लो। ये वीडियो कैसा था, इसके बारे में आपका क्या कहना है, कमेंट करके हमको बताओ ज़रूर। और अभी चलते हैं, लौट के मिलते हैं। नमस्ते।